जैश्री महांकाल, जैश्री महांकाल जैश्री मानिए कि आपकी राशी के संब्दिश जो जो शिकायते हैं जो जो परिशानी हैं उसका आपको हल स्वयम मिल जाएगा तो वह क्या रहस्य है इस उड़े में हम पूरी बात करेंगे दोस्तों बहुत सारे लोग मुझे रतनों के लिए कहते कि पंडी जी हम कौन सा रत पहने बहुत सारे लोग कहते हैं कि हमें जीवन में बहुत सी तकलीफे हैं बहुत सी परिशानी जो खतम ही नहीं हो पारी है बहुत से कहते हैं एक अच्छा रुजगार नहीं मिल रहा अच्छा व्यापार नहीं चल रहा चीजे पहले चल रही थी अब नहीं चल रही है उन परेशानियों को परेशानियों से बहुत आसानी से और बहुत सरलता से बहार आ सकते हैं। सबसे पहला जो रहस्यात्मक बात में एक जो टेक्निकल खामी जो हमें हमेशा आपके लिए कह देता हूं कि हम उन जतनों पर हम जब भी हमें परिशानी आती है तब हम इश्वर की और जाते हैं। पार्ट ओफ लाइफ ही हमारा है इश्वर का नाम और भगवान का जब करना। तो वो जो रहस्य है जो इस दुनिया का सबसे गंभी रहस्य है वो है आपका जब। अब यहां से वीडियो को छोड़ के मत जाना क्योंकि जब सुम लिया मतलब आपको वह समझ रहें ऐसा नहीं है। होता ऐसा है कि हम कोई भी पूजा पार्ट या कुछ भी चीज करते हैं। वह हम एक सद्धा और भाव पुर्वक करते हैं। वह समय जब होता है तो हम पूरा जो समय दो घंटे तीन गंटे जो हमारे समय पूजा का होता है। हम पूरा इश्वर को डेडिकेट होते हैं। उसी का परिणाम हमें मिलता है। अगर मान लीजे कि अगर हम 24 घंटे में से अगर हर घंटे में 5-5 मिनिट-10 मिनिट जब भी खाले टाइम मिले। उसमें अगर हमारे गुरु मंत्र का जाब करें या हमारे ओम नमशिवाय मंत्र का जाब करें। तो आप सोच सकते हैं कि इसके परिणाम जो है कितने बड़े हो सकते हैं। जब आप 3 घंटे सतत पूजा करते हैं उसके परिणाम जब आपको इतने सारे दिखाई देते हैं। हम कंटीनू रोज रेगुलरली अगर उस चीज को करेंगे करना के ऐसी ओम नमशिवाय का जब। तो कि इश्वर के जब से जितनी सारी परिशानियां जितनी सारी तकलीफ हैं वो हमेशा के लिए खत्म हो जाती है। उसके साथ साथ दूसरी बात है कि हमारे अंदर एक अलग सब विल पावर होता है। हमारे अंदर सकारत्मक्ता होती है। हमें अच्छे और बूरे की समझ होती है। और हमें जियों में जो हमारे फैसले होते हैं। तो कभी गी इश्वन हमें गलत नहीं लेने देता है, ये इसके फाइदें हैं, तो हजारों साल फुराना रहस है, जब रिशी मुनी और जितने सारे लोगों ने जो तब किया है, जब किया, उसमें केवल मंत्रों का जब किया है, उन्होंने मन के अंदर, मुझ से बाहर नहीं मन के अंदर होना चाहिए, वो जब कर रहा है, जब कर रहा है, जब कर रहा है, जो परिणाम होंगे, शायद आप अपने जीवन भर समझ भी नहीं पाएंगे, कि इतने गजग परिणाम इस चीजों के मिलते हैं, ये बात मैंने बी प्रेक्टिकल की है, इसलिए मैं ये खुल में मत्नुलजी है, इसके अलाव अन्य किसी भी चीज में मत्नुलजी है, कोई तांतरीक या कोई बाबा या कोई टोना टुटका करने वाले, ये सब लोगों में मत्नुलजी है, ये आपका वक्त धन और हमारा mental harassment करते हैं, इसके अलावा और कुछ निकरते हैं, जो कुछ है इश्वर का जब सकारत्मक वेद और पुरान के जो हमारी चीजे हैं, उनको सकारत्मक में में फॉलो करना सही है,